भारत और साउथ उप्रिका के बीच खेले जा रहा पहला टेस्ट मेच का दूसरा दिन रद कर दिया गया है अब कैसा रहेगा कल के मौसम का हाल बताएंगे आपको इस वीडियो में आगे लेकिन उससे पहले अगर आप भी केल लाहूल को एक विसपोटक बले बाज मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजे साथी चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को आल पर सेलेक्ट करना बिलकुल भी ना भूलें जिससे हमारी अगले आने वाली कोई भी वीडियो की नोटिपिकेशन सबसे पहले आप तक पहूं सके जिस मैदान पर केल आहूल और मैंक अगरवाल बल्ले से रनों की बरसात कर रहे थे वहीं दूसरे दिन ऐसे बादल बरसे कि खेल को रद करना पड़ा दूसरे दिन एक भी ओबर नहीं फेका जा सका सेंचूरियन में सुबह से ही लगातार बारिस होती रही दिन के वक्त बारिस रुकी लेकिन कुछ देर बाद आस्मान फिर से बरसा सेंचूरियन टेस्ट का दूसरा दिन बारिस की बज़े से रद होना टीम इंडिया के लिए किसी जटके की तरह है क्योंकि उसने पहले दिन बहतरीन खेल दिखाया और दूसरे दिन वो बड़ा स्कोर खळा कर सकती थी अब सवाल यह है कि सेंचूरियन टेस्ट के तीसरे दिन क्या होगा मंगलवार को सेंचूरियन का मौसम कैसा रहेगा क्या तीसरे दिन भी बारिस होगी या फिर आसमान साफ रहेगा इस सवाल का जवाब भारतिय फैंस को राहत देने वाला है मौसम वेबसाइट के मुताबिक स प्रेंचूरियन में सोम बार रात तक भारी बारिस होगी लेकिन मंगलवार को आसमान साफ रहेगा बारिस के आसार ना के बराबर हैं। बता दे कि अगर इस टेश्ट मैच में दूसरे दिन की तरह ही बरसात होती है तो टीम इंडिया की अच्छी बलेबाजी का कोई पायदा नहीं होगा तोकि टीम को जीत हासिल करने के लिए कम समय मिलेगा वही साउथ अपरिका की टीम इस खराप मौसम से खुशी हुई होगी। तो दोस्तो इस पर आप भी अपनी राय जरूर दें साथी क्रिकेट के मैदान से जुड़ी ऐसी ही और खबरे पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें अपना बहुमोल्य समय देने के लिए धन्यबाद।